पूराने वीडियो के बारे में थोड़ा जो मैंने बताया था आप सबसे पहले डिसाइड करो आपको करना क्या है और अगर वो डिसाइड हो गया है अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि मुझे साइन्स पढ़ना है तो मुझसे मुलाकात हमेशा होती रहेगी I am P.Kumar I will teach you physics in different way मैं प्रयास करूँगा कि ये आपको समझ में आए और इस तरह से समझ में आए कि आप जिसके सामने explain करेंगे उसे भी समझ में आए मेरा ये प्रयास होगा आपको satisfy करने का एक चीज़ तो अभी तक clear है कि अगर आपने decide कर लिया कि मुझे life में कुछ करना है आपने life का aim अगर decide कर लिया तो आपका आधा काम आसान हो गया आपको अपने लक्ष पे पहुँचने से कोई नहीं रोक सकता है अगर आपने full determination के साथ ये decide कर लिया कि मुझे ये करना है मैं ये बनूंगा तो आप बन जाओगे अगर आपने decide कर लिया है अपना aim तो मेरे साथ आओ मैं आपको रास्ते दिख बताता हूँ आप कैसे पहुँच सकते हो दोस्तों किसी भी मंजिल को पाने में कठिनाईया जरूर होती है परिशानिया जरूर होती है troubles आते हैं, huddles आते हैं आपको उनको पार करके आगे जाना पड़ेगा आपका रास्ता clear है आप एक बार decide कर लिया आपने कि मुझे आगे बढ़ना है आपको कोई रोकने वाला नहीं है अभी तक आपने class 10 का जो भी कुछ पढ़ा, जितना आपने struggle किया, जितना आपने मेहनत किया, वो बहुत था वो एक संघर्ष से कभी कम नहीं था, लेकिन अब याद रखना पड़ेगा कि ये संघर्ष अब और strong हो गया है मैं एक छोटा सा आपको example बताता हूँ, आप थोड़ा मेरे साथ आओ, आपने 6, 7, 8, 9, 10 ऐसा सब पास किया सो मैं बता रहा हूँ, 6, 7, 8, 9, 10 अब की जो आपका step है, this is 11 बस आपको समझ में आ गया होगा कि class 7 से 8, 8 से 9, 9 से 10 by default आप जा रहे थे यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, 10 के बाद 11 का stairs है, जिस पे आप आगे बढ़ रहे थे आप जिस पे move कर रहे थे, वो थोड़ा height ज्यादा है, आपको अपने में इतना potential रखना पड़ेगा कि आप वो jump कर जाओ, और आपके साथ एक और problem है, अभी जो corona का problem आया है यह आपको प्रयास करेगा कि आपके stamina को घटाने का, आपको यहाँ से jump करके 10 से 11 में जाने में आपको जो 10 के बाद 11 का जो standard है, उसको cross करने में आपने जो class 10 में मेहनत किया था, उससे बहुत ज्यादा करना पड़ेगा so be ready, यह सब possible है, आप मेरे साथ आओ, मैं दिखाता हूँ कैसे हो सकता है, बस सिर्फ एक चीज़ होगा physics को कभी भी रटने वाला चीज समझ कर मत पड़ो physics का जो concept है, physics जो चीज़ है, वो बताता है कि हर कुछ, everything, every phenomenon in this universe has a region कोई भी चीज ऐसे ही नहीं हो जाता है, उसके पीछे कुछ ने कुछ reason है so you have to find the reason why it happens आपने अगर वो पकड़ लिया, आपके mind में वो बैठता जाएगा और आपको problem का solution भी मिलता जाएगा आप step by step चलो, मैं आपको बताता हूँ, मैं थोड़ा बता दिया कि ये बहुत tough है उतना भी ज्यादा tough नहीं है कि आप सुरू में ही परेशन हो जाओ बट आप ये देखो कि आपको कैसे ये travel करना है अगर हमारा target हाई हो, अगर मुझे हिमाले पढ़ना पे चड़ना है तो मुझे उसकी तैयारी भी वैसे ही करनी चाहिए ताकि मैं last तक पहुँच सकूँ तो आप देखो, आप कैसे कर सकते हो मुझे उमीद है कि आप अगर मेहनत करे तो कभी पीछे नहीं हटोगे आप इससे बड़े-बड़े hurdles को पार करोगे और वो यू होता जाएगा सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप class 11 को देखते हो मेरा एम सिर्फ 11 पास करना नहीं है आपके पास इतना knowledge आ जाना चाहिए कि आप उसके parallel class 11 का जो syllabus है IIT के लिए या engineering के लिए या medical के लिए आप उसको भी सीख लो lucid way में दिरे-दिरे हम लोग करेंगे मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ हम लोग जो book follow करते है या जो book आपके लिए important है उनमें से सबसे पहला NCRT यह देखने में छोटा है लेकिन काम बड़े काम की चीज़े second number HC वर्मा NCRT का भी दो पार्ट है class 11 के लिए HC वर्मा का एक पार्ट है class 11 के लिए एक पार्ट है class 12 के लिए तो आपको starting में HC वर्मा part 1 लेना चाहिए NCRT part 1 part 2 दोनों लेना पड़ेगा बट starting में part 1 ही आप ले लो ओके और अगर कुछ extraordinary चाहते हैं आप बहुत struggle करने वाले हैं आप बेटर है अधर से तो आपके लिए मैं option बताता हूँ that is DC Pandey and some questions of I.E. Erodov basically I.E. Erodov एक Russian book है जो इंडिया में technology enhancement के लिए study purpose के लिए रस्या से import किया जाता है आप उसके questions को भी बना सकते हो बट अगर आपने ये complete कर लिया good आपने इसके साथ ये भी कर लिया very good और अगर ये दोनों कर लिया तो मुझे लगता है DC Pandey में आपको problem नहीं होगा एक दो questions होंगे वो आप कर सकते हो ये अगर अगर इतना आपने कर लिया है आप medical entrance complete कर सकते हो medical qualify कर सकते हो DC Pandey अगर आप पढ़ लेते हो तो IIT का men's का जो questions होता है advance का जो question होता है वो सारा भी आप कर सकते हो ये helpful है इसके सारे question आपके scope में नहीं आता है कुछ questions है selected questions जो मैं time time पे आपको दिया करूँगा ये basically मैंने book के बारे में बता दिया अब क्या पढ़ना है मैं उसको भी थोड़ा brief में बताता हो जैसे आप note down कर लो physics basically class 11 and class 12 दोनों में पढ़ना है class 11 12 में अगर हम compare करे तो class 11 का physics थोड़ा hard है class 12 का थोड़ा और hard है तो आप कौन-कौन से chapter से क्या है वो सबसे पहला जो chapter है वो है unit and measurement second portion kinematics 6 third dynamics fourth properties of of material जसमें mechanical प्रोपर्टी थर्मल प्रोपर्टी सब आ जाएगा नेक्स्ट है थर्मोडाइनमेक्स waves and seventh light बस इतना ही है ये सारे chapter में आपका class 11 complete हो जाएगा और अगर आप class 11 ये ये आपने already पहने भी पढ़ा है इसमें कुछ चीजें आपको नहीं मिलेंगी लेकिन आपके दिमाग का वो पूरा concept ही change कर देगा जो आपने अभी तक पढ़ा है जो भी आपने पढ़ा है वो बस brief overview था अब आपको पता चलेगा कि समुद्र कितना गहरा होता है अगर आप competition point of view से देखते हैं आप अगर knowledge point of view से देखते हैं तो आपको बहुत कुछ दिखाई देगा और जो simply pass करना चाहते है 11-12 उनके लिए उतना मेहनत की जुरत नहीं है ये बुक काफी है उससे भी ज़्यादा है सिर्फ एक बुक ही काफी है तो आप अगर suppose करो कि आप एक strategy के तुरूप अगर पढ़ते हो कि मुझे अच्छा score करना आपने board में बहुत अच्छा marks लाना है तो बहुत ज़्यादा आप light waves मैं नीचे से बता रहा हूं light आपने पढ़ा है waves भी थोड़ा थोड़ा पढ़ा है उसके बाद property of material मैं वो सारे parts बता रहा हूं जो सबसे आसान है सबसे आसान light waves properties of material और एक thermodynamics अगर इतना कर लेते हैं तो आपका 65% से उपर marks हा जाएगा लेकिन अगर आपको 100 marks लाने है तो ये भी आसान है ये भी आसान है ये भी आसान है और आप जैसे जैसे पढ़ोगे सारे के सारे आसान है कोई problem नहीं है आप अच्छा कर सकते हो बट ह है क्या आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगा हर दिन एक routine बनाना पड़ेगा कि मुझे physics कम से कम तीन घंटे पढ़ने हैं कि कम से कम तीन घंटे आप physics पढ़ो आपको life में कोई problem नहीं आएगा मैं आपको simple सा बता दिया आपको theory भी पढ़ना है और साथ साथ में numerical को भी अच आपका body आपका mind आपका concept उतना स्ट्रॉंग होगा और आपको उसका result भी मिलेगा तो यह आपनो डाउन कर लो यही सारे चीज़े जो आपको basically पढ़ना है अब एकदम simple मैं एक बात आपको और बताता हूँ आप जब भी मेरा वीडियो देख रहे हो आप अपने साथ एक copy pen मस्ट रख को you have to note on everything whatever I am saying or whatever I am writing over here so the first question is what is physics आप यह समझ लो physics जो वर्ड है that is that has come from physical physical और the word nature हिंदी में इसको भातिकी बोलते हैं भातिकी basically अगर कोई phenomenon है इस nature में यह जो nature है जिसमें हम लोग रह रह रहे हैं सब कुछ present है उसका कुछ rule and regulations है कुछ भी कुछ हमेशा कुछ न कुछ होता रहता है natural phenomenon है there are number of phenomenon that occurs regularly or time to time जैसे every day there is a sunrise and at that end there is evening there is sunset sometimes you see rainbow in the sky sometimes there is earthquake and sometimes volcanic eruption everything that is occurring in this nature has certain reason and what does physics says physics helps you to find the reason why it happens य्य embeds friendships बदाता है कि कोई भी चीज अगर हमाड़े सराण्डि में कुछ भी हो रहा है अगर morning हो रहा है साम हो रहा है धूप बढ़ रहा है बारिस जयादा हो रहा है ठण्डा ज्यादा बढ़ रहा है सब कुछ ज्यादा हो रहा है जो कुछ भी आप देखते हो, ठंडी के टाइम में ठंड बहुत होती है, गर्मी के टाइम में गर्मी बहुत होती है, अगर धूप ज़्यादा हुआ, तो वैपोराइजिशन ज़्यादा होता है, बारिस ज़्यादा होता है, बारिस कम होता है, हर कुछ को होने के पीछे एक न COVID-19 people are thinking why it is happening हम इसको कैसे control कर सकते हैं यह सारा सब चीज कहां से आता है यह जो भी अगर उसके लिए antidote बनाया या vaccine बनाया या testing kit बनाया all these comes from physics अब बुलो physics का है यह physics का इसका क्या रोल है मैं आपको explain करता हूँ कोई भी चीज अगर basically physics is study of phenomenon of nature nature में जितनी भी तरह के phenomenon हो रहे हैं उनका study उनके लिए क्या perfect reason है why it is happening यह मुझे physics बताता है आपको physics में आप कोई भी nature का phenomenon ले लो आप उसको search करो यह कहां से आ रहा है तो आपको physics help करेगा कि उसके पीछे exact region क्या था why it is happening क्या हम अगर suppose करो कि कभी भॉलकेन भॉलकेनो हुआ या कुछ कुछ भी एगर physical phenomenon होता है तो आप उसको physics उसको explain करता है ओके खी कि झायो dough खी कि ऑपकोम कर वारे किप ब्स्कुपस्जार। कि ऑमकर डॉलकेनी पीछें, इजस